नमस्कार, मैं हूं साहेब अली और आप देख रहे हैं LiveCities dot in. Patna के Gandhi Setu Pul से स्कॉर्पियो के गिरने का मामला अभी थमा नहीं था, उसमें अभी सर्च ऑपरेशन जारी है। अभी तक बॉडी रिकवर नहीं हो पाई है और ना ही गाड़ी मिल पाई है। इस बीच पटना के ही एक और पुल जेपी पुल से एक आदमी के गिर के मौत हो जाने की खबर अभी मीडिया में ट्रेंड कर रही है। आपको बता दें कि ये पूरा मामला पटना के जेपी पुल का है, जहां पर एक ऑटो का ब्रेक फेल हो जाने की वजह से एक एक व्यक्ति जो है वो जेपी पुल से नीचे गिर गया, Ganga नदी में गिर गया और उसकी मौत हो गई। फिलहाल उसकी भी बॉडी अभी तक रिकवर नहीं हो पाई है।
व्यापारी लोग थे, छोटा जो है टेम्पू में जो सामान ढोने वाला है उसे अमरूद लेकर के जा रहे थे। चार पांच व्यापारी थे। टेम्पू का जो है ब्रेक फेल हो गया, टेम्पू इसमें टकरा गई। जगह कम रहने के कारण ऊपर बैठा हुआ था आदमी, फेंका करके नदी में चला गया। मृतक का नाम राजेश है, शाहपुर का रहने वाला है।
गांधी सेतु के मामले पर लगातार हमें अपडेट दे रहे अक्षय आनंद हमारे सहयोगी हमारे साथ हैं। जेपी पुल से जो ये घटना हुई है उस पर भी क्या कुछ अपडेट्स है ये हमें बताएंगे। तो अक्षय बताइए, कैसा रहा पूरा मामला और आखिर वो गिरा कैसे?
इसको आप रफ्तार का कहर कह सकते हैं। ऑटो चालक वक्त बचाने के लिए, ज़्यादा पैसा कमाने के लिए लगातार तेज़ चलाते हैं ऑटो को। इस बार क्या हुआ कि जेपी सेतु पर अपने आ, आ, ये ऑटो वाले एक बुलेरो गाड़ी को ओवरटेक कर रहे थे। इस क्रम में एक बाइक बीच में आ जाती है और आ, ये ऑटो अनियंत्रित होकर जेपी सेतु के दीवार से टकरा जाता है। अब इस ऑटो के छत पे एक अमरूद का व्यापारी बैठा रहता है, जो जब टक्कर होती है तो नदी में गिर जाता है। ऑटो चालक लगातार तेज़ चला रहे हैं, उन्हें मना भी किया गया है, उस पर स्पीड लिमिट भी लगाया गया है जेपी सेतु पर। बावजूद इसके ऑटो चालक ज़्यादा रफ्तार में ऑटो चला रहे थे और ये ऑटो जाकर अनियंत्रित होकर दीवार से टकरा जाती है।
कुल मिलाकर कहा जाए तो जो अनियंत्रित हुई ऑटो, तेज रफ्तार के कहर से एक व्यक्ति की जान जाई गई यहाँ पर और उसकी बॉडी भी अभी तक रिकवर नहीं हो पा रही है।
हम्म। हाँ।
क्या उसमें भी कोई रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है उसके लिए?
बिल्कुल, उस आदमी के गिरते ही एसडीआरएफ की टीम को तुरंत बुलाया गया। निकट थाना के भी अधिकारी वहां पहुंचे। एसडीआरएफ की टीम पहुंची जो लगातार ढूंढ रही है, लेकिन बहाव तेज है। आपको बता दें कि रविवार को भी एक व्यक्ति ने छलांग लगा दी थी, वो अपनी किडनी की बीमारी से परेशान था, उसके भी बॉडी के तलाश में लगी हुई है एसडीआरएफ की टीम यहाँ जेपी सेतु पर। और उसके बाद यह अमरूद का व्यापारी जो गिर जाता है उसके भी तलाश में, उसकी बॉडी की तलाश में एसडीआरएफ की टीम लगा रही है, लेकिन बहाव तेज है। रविवार को हुई घटना पर भी एसडीआरएफ का कहना है कि बहाव के कारण पता नहीं लग पा रहा है कि बॉडी बहकर कितने आगे तक गई है। दूसरी हाँ।
मतलब ये ये साफ तौर पर कहा जा सकता है कि फ़िलहाल अभी राजधानी में एक एसडीआरएफ की टीम JP Setu Pul से बॉडी को रिकवर करने के ऑपरेशन में लगी है, तो दूसरी गांधी सेतु के नीचे जो गाय घाट है वहां पर दो स्टेट की एसडीआरएफ और एक एनडीआरएफ की टीम जो है वो उस स्कॉर्पियो के गिरने के बाद से लगातार सर्च ऑपरेशन कर रही है। आज आठवां दिन है, क्यों अक्षय? आज आठवां दिन है और अभी तक ना ही स्कॉर्पियो का पता लग पाया है और ना ही उस स्कॉर्पियो में बैठे किसी व्यक्ति की बॉडी बाहर आ पाई है, उस बारे में क्या अपडेट्स है?
उस मामले में भी कोई अपडेट नहीं मिल पा रहा है। बहुत दुखद है ये कि आठवें दिन भी लगातार टीम लगी हुई है, गोताखोर लगे हुए हैं, बेहतर तकनीकी का तकनीक का इस्तेमाल किया जा रहा है, बावजूद उसके भी आज आठवें दिन भी
तो अक्षय, मतलब कि एक तरह से देखा जाए तो क्या ये इसको सिस्टम का फेल्योर कहेंगे हम क्या? मतलब कि अभी तक सर्च ऑपरेशन चल रहा है, अभी तक गाड़ी नहीं खोई जा सकी, या फिर ये कहा जाए कि ये जो Ganga नदी है उसका जो कहर टूट रहा है उसकी वजह से ये इस तरह की नाकामी हुई?
सिस्टम के फेलियर से ज़्यादा हम इसे कुदरत का कहर ही कह सकते हैं, क्योंकि Ganga अपने उफान पर है, लगातार जलस्तर बढ़ रहा है, बहाव तेज़ हो रहा है। कल भी Patna में बारिश हुई जिसके कारण और परेशानियां बढ़ रही हैं। एसडीआरएफ एनडीआरएफ के जवान लगातार लगे हुए हैं, गोता भी लगा रहे हैं, उनके पास जो तकनीक है उसका वो इस्तेमाल कर रहे हैं, बावजूद इसके अगर वो सफल नहीं हो पा रहे हैं तो हम इसमें उन्हें ज़्यादा दोष तो नहीं दे सकते। कहीं ना कहीं ये कुदरत का ही कहर है जो मुश्किलें और बढ़ा रहा है।
तो मतलब सिस्टम का फेल्योर हम इसलिए भी नहीं कह सकते हैं क्योंकि अभी कुछ ही दिन पहले मुंगेर में एक बच्ची गिर गई थी बोरवेल में, जिसको एनडीआरएफ की टीम ने बहुत ही कुशलता से उसे बाहर निकाला। बाद में सीएम नीतीश कुमार ने पर्सनली थैंक्स भी कहा था और उनको प्रोत्साहन भी दिया था। तो इसको कहीं ना कहीं यही कहा जा सकता है कि एनडीआरएफ और एसडीआरएफ दोनों ही सर्च ऑपरेशन लगातार चला रही हैं। इस बीच अपडेट ये है कि Patna के एक और पुल जो कि JP Setu Pul है, दीघा से सोनपुर के बीच में ये पुल बना बनाया गया है, उसी पुल से एक और दुखद घटना सामने आई है। एक अमरूद का व्यापारी जो कि ऑटो के नियंत्रित नियंत्रण खो देने की वजह से वो नदी में गिर गया और उसकी दुखद मौत हो गई। उसकी बॉडी अभी तक रिकवर नहीं कर पाई है लोग, और एनडीआरएफ भी सर्च ऑपरेशन चला रही है। हमारे साथ सहयोगी हमारे जुड़े अक्षय आनंद, बहुत बहुत शुक्रिया आपका और इस मामले में अपडेट देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो Live Cities के साथ बने रहिए सभी मामलों में, या वो जेपी सेतु का हो या फिर वो गांधी सेतु का हो, इन मामलों में जिस तरह से हमने सबसे पहले आपको खबर बताई थी उसी तरह से इसमें जो कुछ भी अपडेट रहेगा सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी हम आपको पहुंचाएंगे। हमारे Live Cities के यूट्यूब चैनल पर जाइए, उसको सब्सक्राइब करिए। इसके साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को भी ज़रूर लाइक करें ताकि आप खबरों में अपडेट्स रह सकें।